हेलो गाइस, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो गाइस, आपका स्वागत है class seventh chapter one geography environment में। तो गाइस, आज हम समझेंगे चैप्टर वन का इंट्रोडक्शन करेंगे। तो पहले हम स्टोरी समझ लेते हैं। स्टोरी यहाँ पे दिया है, आफ्टर द लॉन्ग वेकेशन। ये स्टोरी रवि एक बच्चा है उस पर है। तो रवि जो होता है ना, मैं आपको समझ समझा देता हूँ। रवि जो बच्चा होता है वो बहुत दिनों मतलब बाद अपने समर वेकेशन यानी गर्मी की छुट्टियों के बाद आता है। तो जब वो आता है तब वो देखता है कि जब वो अपने स्कूल आता है तो प्लेग्राउंड में देखता है कि वहाँ बहुत बड़े बड़े गड्ढे रहते हैं। तो जब वो किसी से पूछता है तो वो कहते हैं कि वहाँ पे बड़ी सी बिल्डिंग बनने वाली है जिसमें बहुत ही सारे फ्लैट बनते हैं। इस बिल्डिंग में फ्लैट बनता है वो सबको पता रहता है। रवि तो उस, तो जो रवि रहता है उसकी आंखों में एकदम आंसू आ जाते हैं। तब जो वो रियलाइज़ करता है कि जो उसका बड़ा प्लेग्राउंड था उसमें हरे हरे घास रहते हैं और पेड़ पौधे उगते हैं और जो मारीगोल्ड का फ्लावर रहता है वो उगता और जो बटरफ्लाई रहती हैं, तितलियाँ, वो आती, पर वो सब चले जाएंगे। वो अपने फीलिंग जो होती है, अपने दुख दर्द को अपने क्लासमेट्स के साथ, अपने उसके क्लास में जितने बच्चे रहते हैं उनके साथ शेयर करता है। अपने जब उसका असेंबली हो रहा था तब तो जो उसकी इन द असेंबली रहता है, जो वो असेंबली में रहता है तो उसकी प्रिंसिपल भी बहुत ही सैडली उसे ऑब्जर्व करती हैं। तो वो कहती हैं कि देखो हमारा environment चेंज हो रहा है। तो यही थी उसकी स्टोरी। तो जैसे कि उसको लगा कि environment क्या होता है, तो जब वो अपने टीचर से पूछता है, ऑब्वियसली वो अपने सोशल साइंस के ही टीचर से पूछेगा। तो पूछता है कि सर कि environment क्या होता है, तो उसके सर बोलते हैं जो हम यहाँ अपने आसपास देखते हैं वो सब कुछ environment है। तो जो रवि सो होता है वो सोचता है कि हमारा स्कूल, हमारा टेबल, हमारा चेयर, हमारा क्लासरूम, सब हमारा फील्ड, वो भी सब environment में आता है। तो जो होता है सब उसको लगता है कि वो environment होता है। लेकिन सर कहते हैं, पर उसके सर कहते हैं कि जो आ, कुछ जो environment की चीज़ होती हैं वो नेचर बनाता है और कुछ हम हम बनाते हैं। तो एग्जांपल दिया इसमें कि फॉर एग्जांपल माउंटेन, रिवर और ट्री, ये सब होते हैं वो नेचुरल में, नेचुरल environment में आता है। जो हम हम बनाए, जो अदर मेड बाय पीपल, यानी कि जो हम बनाते हैं उसका एग्जांपल है रोड, कार, क्लोथ, बुक्स। तो उसके बाद है कि वो जो उसके सारे क्लासमेट रहते हैं वो सब हाँ, जो क्रिएट जो नेचर से बना हुआ environment की चीज़ रहते हैं उनको भी डिस्कस करते हैं और वो लिस्ट बना रहे होते हैं कि जो नेचर से बना रहता है और कौन हम ह्यूमन ने बनाया है। तो सब उनके सारे फ्रेंड रवि, परमजीत और जैसी, मुस्तफ़ा, आशा सब एक्साइट हो जाते हैं कि वो एक बनाएँगे उनका लिस्ट इसके बारे में। तो हमारा राइट साइड में दिया है environment के बारे में, पहले हम उसे पढ़ लेते हैं। Environment. Environment is our basic life support system. It provides the air we breathe, the water we drink, the food we eat and the land where we live. How do इसमें दिया कि environment जो है वो हमारे बेसिक लाइफ यानी कि हम हमारी जो लाइफ है उसकी जो हर चीज़ रहते हैं, जैसे जो सांस जो हम लेते हैं, जो खाना हम खाते हैं, जो पानी पीते हैं, जो हमें जगह मिली है, जो हमें सतह मिला है रहने के लिए, वो सब environment में आता है। उसके बाद दिया गया है कि how do human being modify this natural environment. जो होता है कि the car fumes pollute the air, water is collected in a pot, food is served in vessels, the land is used to build factories. कह रहा है कि हम ह्यूमन हैं इस environment को कैसे मॉडिफाई कर रहे हैं, इन इस नेचुरल environment को। तो वही है कि जो, जो कार होती है वो पॉल्यूट कर रही है हमारे एयर को। वाटर अब हम उसे पॉट में इकट्ठा करने लगे हैं, खाने को हम अपने थालियों में देने लगे हैं और लैंड पे हम फैक्ट्रियाँ बनाने लगे हैं। ह्यूमन बीइंग में car, mill, factories and manufacture container, ये सब हम ह्यूमन बीइंग कर रहे हैं। This is how human being modified natural environment. तो यही तरह है हम ह्यूमन जो environment को, नेचुरल environment को मॉडिफाई कर रहे हैं। आगे है they are increasing day by day, we are therefore modifying and a time even destroying our natural surrounding, the teacher replied. तो अब इस चैप्टर के इंट्रोडक्शन में बस इतना ही। मिलेंगे अगले पार्ट में कंपोनेंट्स ऑफ environment, environment में।